आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, now here the given question is draw the histogram of the distribution where distribution is weight in a kg and number of person. So number of person ये है क्या आपका फ्रीक्वेंसी है, वेट क्या बोला है 40 टू 44, फ्रीक्वेंसी उसकी 5 मतलब नंबर ऑफ पर्सन 5 है। देन है 44 टू 48, यहाँ पे 6 है। 48 टू 52 में पर्सन 5 है। 52 टू 56 में 9 पर्सनस हैं। 56 टू 60 में 3 पर्सनस हैं एंड 60 टू 64 में 2 पर्सनस हैं। अब हमें देखना है कि हमें जो ये क्लास दिया हुआ है, देखो ये हमारा कंटिन्यूस है, 44 पे एंड हो रहा है, ये बराबर 44 पे चालू हो रहा है, 48 पे एंड हो, एंड हो रहा है और ये 48 पे स्टार्ट हो रहा है। मतलब ये सारे क्लासेस जो हैं वो हमारे कंटिन्यूस क्लासेस हैं, हमें इन्हें कंटिन्यूस करने की ज़रूरत नहीं है। सो डायरेक्टली हम अब, अब हम क्या करेंगे, हिस्टोग्राम ड्रॉ करेंगे। तो हिस्टोग्राम के लिए पहले सबसे पहले क्या करना है, draw X axis and Y axis. तो देखो मैं यहाँ पे थोड़ा ऊपर रख लेती हूँ। Okay, so first we will draw x and y axis. So this will be my x and now we will draw here and y axis. Okay, अब क्या करना है, x axis क्या रिप्रेजेंट करेगा, now your x axis representing weight, जो वेट दिया हुआ है ये हमारा x axis रिप्रेजेंट करेगा। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं that weight in kg that will be represented on your x axis. तो x axis में ये रिप्रेजेंट होने वाला है और वाई एक्सिस पे रिप्रेजेंट होगा नंबर ऑफ पर्सन्स। तो यहाँ लिख देते हैं नंबर, ओके थोड़ा यहाँ लिखते हैं, यहाँ पे नंबर्स आएंगे तो नंबर ऑफ पर्सन्स। ओके, अब देखो क्लासेस कैसे दिए हुए हैं हमें एक बार और देख लेते हैं। 40 टू 44, 44 टू 48, 48 टू 52, ऐसा हमारा क्लासेस है। ओके, और फ्रीक्वेंसी क्या है, सबसे स्मॉलेस्ट फ्रीक्वेंसी है 2 and the largest frequency is a 9। Okay, 2 to 9 है। तो अगर मैंने यहाँ पे ऐसा लिया कि 1 है, ये, ये 2 है, ये यहाँ पे थोड़ा सा ऐसा हो जा रहा है, चलो मैं 3 यहाँ लिख दे रही हूँ, ये वाला 3 है, यहाँ 4 आ गया, देन 5, देन आगे क्या आएगा 5 के बाद यहाँ पे आ जाएगा आपका 6, देन 7, 8, 9 और ऊपर यहाँ कहीं तो 10 होगा। ओके, ये हो गया। अब हिस्टोग्राम में क्या करना है, 40 टू 44 बोला है तो मैं यहाँ लिख देंगे 0। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम ऐसे ये जो बना रहे हैं ना, ये आपका जो ये जो मार्क है दैट साइन रिप्रेजेंटिंग वर्ड की 0 टू 44 का नंबर ईच के बीच में बिलोंग कर रहा है। ये जो मार्क है, जो ये डिज़ाइन, डिज़ाइन है, that is a symbol. The symbol representing what, the symbol representing 0 to यहाँ पे 40 तक के नंबर्स इस एरिया में आपके बिलोंग करते हैं। देन 40 से मैंने यहाँ पे ले लिया 44, देन 44 टू 48, 48 टू देखो 4 4 का डिफरेंस है 52, 52 से आएगा यहाँ पे 56, 56 से आएगा 60, then sixty four. Okay, तो ये हमारा हो गया एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस भी बन गया। अब हम क्या करते हैं, सीधा हिस्टोग्राम ड्रॉ करते हैं। तो फोर्टी टू फोर्टी फोर में कितना बोला है, तो फोर्टी टू फोर्टी फोर में बोला है फाइव। देखो फाइव कहाँ है, ये यहाँ है, तो रख लिया scale and forty to forty four का हमने ड्रॉ कर लिया। ओके, ये हो गया। देन सिक्स बोला है फोर्टी फोर टू एट में, अब ये सिक्स देखो कहाँ है, ऐसे यहाँ पे लाइन ले लोगे तो एग्जैक्ट करेक्ट आएगा आपका। ओके, तो ये हो गया यहाँ पे, this will be six. Then five बोला है फोर्टी एट टू फिफ्टी टू में, फोर्टी एट टू फिफ्टी टू मतलब ये वाला जो रेंज है यहाँ पे आने वाला है फाइव अगेन, मतलब ये सेम ही रहने वाला है यहाँ पे, तो ये यहाँ पे बना लेते हैं। ओके, ये सेम हो गया। देन बोला है नाइन, तो देखो नाइन का है मेरा, यहाँ ले लिया डैश डैश लाइन, ये डॉटेड लाइन रिप्रेजेंट कर रहा है कि फिफ्टी टू से लेके फिफ्टी सिक्स का जो क्लास है, वेट है, इस वेट के कितने पर्सन है, तो नाइन पर्सन है। देन उसके बाद बोला है थ्री, तो स्केल यहाँ रख लेते हैं और ये थ्री मेरा कहाँ, देखो स्ट्रेट स्केल है, देन थ्री यहाँ पे आ रहा है। ओके, और उसके बाद क्या बोला है, टू वाला बोला है, तो ये पहले ज्वाइन कर लेते हैं। Fifty two, fifty six to sixty का ये हो गया थ्री एंड देन उसके बाद टू। ओके, तो टू कहाँ पे मिल रहा है आपको, यहाँ पे मिल रहा है। देन इसे ज्वाइन करो। Okay, so this will be your histogram, either you can draw this. और अब क्या करना है, यहाँ पे सारे बार्स का मतलब जो आपके पोल्स बने हैं, इन्हें हम बार भी बोलते हैं, तो इन पोल्स का मिड पॉइंट ले लो, पोल्स का जो है मिड पॉइंट ले लो, ये मिड पॉइंट ले लिया। अब इन्हें by using a straight line you have to join it. Straight line ही लेना है, देखो ये स्ट्रेट लाइन, ये स्ट्रेट गया, यहाँ आ रहा है, फिर यहाँ पे स्ट्रेट लाइन, अगेन ये स्ट्रेट लाइन कहाँ आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है, देन यहाँ पे और ये यहाँ पे नीचे कंटिन्यूस। तो this will be your required graph, where this will be your y x axis represent, representing weight in kg and y axis representing number of persons. Okay, तो हम यहाँ स्केल लिख देते हैं कि स्केल क्या हो जाएगा, स्केल हो जाएगा ऑन एक्स एक्सिस कितना लिया है हमने, फोर का difference. So one centimetre is equal to four K G, ये वेट है तो मैं के जी में लिख रही हूँ। और वाई एक्सिस पे क्या आने वाला है, वाई एक्सिस पे आना है one centimetre is equal to one person. Okay, so ये स्केल हो गया आपका, इसे से ब्रैकेट में कर देना है and this will your graph. Okay.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।